सरकार के यार लेकर बेशुमार उधार, बन गए बड़े खरीदार, कहीं अर्थव्यवस्था का ना कर दे बंटाधार। न्यूयॉर्क बेस्ड एक क्रेडिट रिसर्च फर्म ने एक बड़ा खुलासा किया है कि AdaniGroup ने दो लाख तीस हजार करोड़ रुपए का कर्जा बैंकों से ले रखा है। हम पूछना चाहते हैं कि ये दो लाख तीस हजार करोड़ का कर्जा भारत सरकार के किस व्यक्ति के कहने से बैंकों ने दिया है? हम ये पूछना चाहते हैं कि जब उस रिपोर्ट में ये खुलासा किया गया कि AdaniGroup अनरिलेटेड बिजनेसेस में जाने के कारण एक भयंकर रिस्क, एक ओवर लीवरेज की पोजीशन पे जा रहा है, जिससे बैंकों को बड़ी रिस्क हो सकती है, तो वो कौन व्यक्ति है बैंकों में जो कर्ज पे कर्ज दिए जा रहे हैं और वित्त मंत्रालय में और प्रधानमंत्री के कार्यालय में वो कौन लोग हैं जो बैंकों से AdaniGroup को कर्ज पे कर्ज देने के लिए बाध्य करते हैं? हम पूछना चाहते हैं कि जब एक, एक समाचार चैनल है उसका hostile take over Adani group ने किया, तो क्या उस होस्टाइल टेक ओवर की जांच securities and exchange board of India को क्यों नहीं करनी चाहिए? वित्त मंत्रालय खामोश क्यों है? जब वो उनतीस प्रतिशत होस्टाइल टेक ओवर के बाद AdaniGroup कहता है कि मैं छब्बीस प्रतिशत उस समाचार चैनल की इक्विटी ओपन मार्केट से खरीदूंगा, तो भारत सरकार खामोश क्यों है? हम पूछना चाहते हैं कि जो ये ओवर लीवरेज, ओवर डेटेडनेस के कारण जो भारत की अर्थव्यवस्था संकट में आने की संभावना है, उसके लिए भारत सरकार की क्या तैयारी है? क्योंकि हम लोग सोचते थे कि बिजनेस करने के लिए आपके पास पैसा होना चाहिए, पर मोदी जी ने ये बता दिया कि आपके पास पैसों की जरूरत नहीं है, पैसे लो बैंकों से उधार और आप धंधा करो। तो इसीलिए हम कहते हैं जो मोदी एंड कंपनी का जो बिजनेस मॉडल है वो है बोरो एंड कॉन्कर, मतलब सरकार के यार लेकर बेशुमार उधार, बन गए बड़े खरीदार, अर्थव्यवस्था का ना कर दे बंटा।